जयतु संस्कृतं जयतु भारतं विद्यार्थिनह यथावयं जानीमह यद अधुना कोरोना वायरस नाम व्याधी नकेवलं भारते अपितु संपूर्णे विश्वे व्यापतास्ती अनेन रोगेन सह सर्वे पिजना एकम युद्धम योध्यमाना संती अस्मिनकार्ये वयम अपिसायोगम करिश्यामा अतावयम ग्रहे इस्तित्वाएव अध्यनम अध्यापनम्च करिश्यामा अहम्मनिश्यरमा प्राध्यापक राजकिय वरिष्टु पाध्याय संस्कृत विद्ध्याले जूनी मंडी जोध्पुर्तह सरवान अपिछात्रान संस्कृत वांगमैस्य अध्यापनम कारिश्यामा सरवपर्थमम वयम पश्याम यत्य शंस्कृत वांगमै कानि कानि पुष्टकानि शंति सरवपर्थमम पाठिक्रमम अवलो कयाम अतावत लगु सिध्धान्त कौमुदी नाम एकम पुष्टकम चलिश्यती तत भूदातू 10 लकारी शुरूप सिध्धया सिवराज विजया पर्थम विरामस्यस वितिय निश्वाश अपी वर्थते त्रिंशत अंका नाम लगु सिध्धान्त कौमुदी वर्थते ततस अंकश्य शिवराज विजया वर्थते अथाच नीत शित्कम अपी वर्थते एक पंचासत सिलोक संख्यात शत शंख्याप परिमितम सिलोका हा तत आगमिश्यंती सिलोका नाम व्याख्या भी वविश्यती अमर कोशह मनुष्य वर्गह दसंकश्य वर्थते अवखडा चक्रम अपी वर्थते दसंकश्य रचनानुवाद कौमुदी अपी वर्थते दसंकानाम तवि दसंकानाम रचनानुवाद कौमुदी दसंकानाम अवखडा चक्रम दसंकानाम अमरकोश नीतिशतकम दसंकानाम दसंकानाम च शिवराज विजय वर्थते त्रिंशत अंकानाम लगुषिद्धांत कौमुदे वर्थते अथ सरो परतमम वयं लगुषिद्धांत कौमुदे मेव पठिश्या महां लगुषद्धान्त को मुद्ध्यार अचईता वरद्राज आचार्य वर्थते occupied एइंघ्वा अचार्या सरस्वतिम देविम नत्वा अश्य काव्यष्य अश्य गृंतष्यर अचनाम अकरोत अतव वयमपी महातरं सरस्वतिम प्रणम्या अश्या अध्यानम करिष्यामां वगंत सरवे एकवारं उचारणं कुरवंतु नत्वासरस्वतिम्देविम् सुद्धाम गुन्याम करोम्यहं पाणिनिय प्रवेशाय लगू सिद्धांत कोमुदिम् पाणिनिय सास्त्रे प्रवेशाय पाणिनिना प्रोक्तम पाणिनियम तेन प्रोक्तम अत्र अनेन सुत्रेन प्रते वर्तते तरी पाणिनिना प्रोक्तम यत सास्त्रम तत पाणिनियम सास्त्रम अष्टाध्याई सास्त्रम अश्टा ध्याई सास्त्रे बाला नाम प्रविशाय वरद राज आचारियन लगू सिद्धान्त को मुद्या रचना करता अस्ति वहिम परिश्याम सरो पर्थमं पश्याम तत्र व्याकरन सास्त्रस्य परिचयम उद्देश्यम महत्त्मंच व्याक्रियन ते वितपाध्यन ते शब्दा अनेने इती व्याक्रन सास्त्रम वी आंग इती उपसर्ग पुर्वकात क्री धातो लिट परते करते व्याक्रन सब्द निश्पन्न भवती अर्थार्थ वी उपसर्ग अत्रवर्थते आंग उपसर्ग अत्रवर्थते लुक्रिय करने इती धातो यदा लिट परत्यय क्रियते यदा व्याक्रन सब्दस्य शिद्धी भवती तस्यार्था भवती येन सास्त्रेन सब्दानाम निस्पत्ती भवती ज्ञानम भवती तत्सास्त्रम व्याक्रन सास्त्रम वर्थते अनेन व्याक्रन सास्त्रेन नकेवलं सादु सब्दानाम ज्ञानम भवती अपितू अशादु सब्दानाम वारणम अपिभवती यतोही य वय्याकरण सादू सब्दानाम ज्यानं प्राप्ष्यती स कदापी असादू सब्दश्य प्रयोगं न करिश्यती अते येव व्याकरण ज्यानेन सादू सब्दानाम वारणं निव्रत्ती स्वता येव भवती भगवता पतंजिगनाप युक्तम अतशब्दानुशाषनम इती येन सास्त्रेन सब्देसो अनुशाषनम त्रियते सब्दानां ज्यानम प्रदियते तच्छास्त्रम व्याकरन सास्त्रम वर्तते संपुर्णे संस्कृत वांगमे व्याकरण सास्त्रस्य स्थानम सरवुपरी वर्तते यतोही व्याकरण सास्त्रस्य ज्यानम विना वेद सास्त्रादी पुराणा दिनाम केसाम अपि सास्त्राणाम ज्यानम भवितुम न सक्केते यदा यवाक व्याकरण स्य ज्यानम भवती तदा सर्वेसाम सास्तराणाम ज्यानम स्वताईव भवती उक्तम चा मुखम व्याकरणम स्मृतम व्याकरणम मुखम स्मृतम भर्तते यथा सरीरे मुखस्य प्रदानता भवती मुखेन बिना कस्यापी मनुश्यस्य ज्यानमन भवती तच्य परिचयमन भवती तथेव वेद रूप पुरुशष्य ज्यानाय व्याक्रनस्य नितांतम अवश्य कत्म बर्थते अर्थाद यदी मनुष्य इच्चती वेदश्य ज्ञानम वांचती चेद सरो पर्थम तेन व्याक्रनस्य ध्यनम अविश्यम कर्तवियं भवतीन। मर से पतंजले अनुसारम व्याक्रन सास्त्रस्य प्रयोजनानी परिगणितानी संती। ते तानी प्रयोजनानी संती रक्षा उह आगम लगू असंदिय उच्च व्याक्रन सास्त्रस्य मुख्यानी प्रयोजनानी संती। भवन्त सरवे इदम व्याक्रन सास्त्रस्य परिचयम उद्देश्यम मत्वन्च इस्मरंत। स्वस्व अभ्यास पुस्तिकायाम लिखंत। परिख्षायाम यदा प्रश्णा आगचती तदा भवन्त सरवे लिखंत। अहम मन्ये भवन्त सरवे इदम व्याक्रन सास्त्रस्य परिचयम उद्देश्यम मत्वन्त सरवे लिखंत। रस्तु अध्यकरते एतावत एव जयतु संस्कृतम जयतु भारतम।